दोस्तों फाइनली yes bank में वो सारे लोग प्रॉफिट में आ चुके हैं जिन्होंने yes bank की नई शुरुआत के साथ में इन्वेस्टमेंट किया था। यानी आप समझ सकते हो कि जो अभी भी राणा कपूर के समय निवेश किए होंगे उनको तो बहुत सारा लॉस अभी भी हो रहा है, लेकिन आप समझ सकते हो कि जब आरबीआई ने इसकी कमान एसबीआई के हाथ में सौंपी और उसके बाद में जो एक बार पॉजिटिव माहौल बना था, स्टॉक 20.85 तक गया था और तब से स्टॉक काफ़ी नीचे था, लोग काफ़ी ज़्यादा इसमें फंसे होते, लेकिन आज फाइनली उसमें से बाहर निकलने का मौका मिला, वो भी प्रॉफिट में आ चुके। और ये बात मैं आपको लगातार कह रहा था कि जल्द ही स्टॉक फिर से 20 को क्रॉस करेगा और बिल्कुल आज वो हुआ। आप देख सकते हो कि yes bank ने बहुत ही ज़बरदस्त कमाल किया है और स्टॉक अब यहाँ पे तेजी से आगे बढ़ने को तैयार हो चुका है। यहाँ पे अब रिसर्च एनालिस्टों की जो राय है वो काफ़ी ज़्यादा बदल चुकी है। काफ़ी लोग जो लगातार निगेटिव बातें कर रहे थे अब वो धीरे धीरे यहाँ पे पॉजिटिव बातें करने लगे, जबकि मैंने आपको लगातार yes bank में इन्वेस्टमेंट की सलाह दी हुई है पिछले एक दो साल से। अब आप समझ सकते हो कि पूरा का पूरा मामला पलट चुका है। यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट है जिनको डिस्कस करेंगे और भारी वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब खरीदारों की लाइन लगने लगी है। तो आगे की क्या संभावना बनी है, क्या इस समय इन्वेस्ट yes bank में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और क्या है इसके शॉर्ट टर्म और मिड टर्म टारगेट, जानेंगे सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अभी लगभग सवा तीन का टाइम है, अभी बाजार क्लोज होने वाला है। yes bank का स्टॉक फिलहाल आप देख सकते हो कि 20.80 पे ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 5.5% की तेजी देखने को मिली है। लेकिन आज इसका इंट्राडे का हाई वो 21.20 का है, यानी बहुत ही ज़बरदस्त हमने तेजी देखी। और आपको पता होगा पिछले दो साल पहले इसकी जो हाई थी वो 20.85 की थी और वहीं से स्टॉक रिवर्स हो गया था काफ़ी ज़्यादा। एक ही दिन में स्टॉक फिर से 19 के आसपास आ गया था, काफ़ी ज़बरदस्त उसमें गिरावट देखने को मिली थी। ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग हावी हो गई थी, लेकिन उसके बाद में स्टॉक उस लेवल को छू नहीं पाया। तो पिछले दिनों हमने देखा था कि 18.20 की फिर से हाई बनी थी, उसके बाद स्टॉक काफ़ी नीचे भी गया, लेकिन अब वो दोनों ही हाई तोड़ के इसने आज एक नई हाई बनाई, क्योंकि ये स्टॉक आज 21.20 तक जाके आया। तो आप समझ सकते हो कि अब वो सारे इन्वेस्टर जिन्होंने इसमें निवेश किया होगा वो लॉस से बाहर निकल चुके हैं। अब आप देख सकते हो कि पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक ने 49% का अच्छा खासा रिटर्न दिया है। यहाँ पे अगर सिक्स मंथ की भी बात करें स्टॉक ने 63% का ज़बरदस्त रिटर्न ऑलरेडी दे दिया है और सिर्फ वन मंथ की बात करें स्टॉक ने 22% की शानदार तेजी बताई है और सिर्फ फाइव डेज की भी अगर बात करें तो हमने 20% की ऑलरेडी तेजी देख ली है। अगर हम इसके वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 42 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम होता और फ्राइडे को बहुत ही ज़बरदस्त 145 करोड़ रुपीज़ का बड़ा वॉल्यूम होता। आज भी आप देख सकते हो तीन बजे के पहले 84 का वॉल्यूम हो चुका है। ज़बरदस्त वॉल्यूम में बढ़ोतरी है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर वन पे है yes bank और नंबर टू पे है जेपी पावर, जो यहाँ पे डील की वजह से यहाँ पे चर्चा में है, क्योंकि सीमेंट का बिजनेस बेच के जेपी पावर भी अपने कर्ज से मुक्ति पाना चाहती है और इसीलिए यहाँ पे तेजी बनी हुई है। और तीसरे नंबर पे है हमारा सुजलॉन एनर्जी, जिसमें ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है। तो आपको ये पता ही होगा, ये तीनों स्टॉक मैंने आपको लगातार सजेस्ट किए थे और तीनों ही आई टॉप थ्री है और तेज़ी से इसमें कारोबार हो रहा है। तो ये आप समझ ही सकते हो कि जो स्टॉक मैंने सजेस्ट किए थे वो वाकई में आने वाले समय में एक मल्टीबैगर बनने की ताकत रखते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि पिछले एक महीने के हिसाब से देखें तो बैंकिंग शेयरों में ये विनर बना है yes bank, लेकिन नंबर दो रहा है। नंबर वन पे था जम्मू कश्मीर बैंक, जिसने 40.38 परसेंट की ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई पिछले एक महीने में। लेकिन उसके बाद में yes bank है जिसने 26.28 परसेंट की बम्पर तेज़ी दिखाई है। तीसरे नंबर पे धन लक्ष्मी बैंक है जिसने लगभग इतनी ही तेज़ी बताई, यानी 26.15 परसेंट की तेज़ी हमने धन लक्ष्मी बैंक में भी देखी है। उसके बाद में है साउथ इंडियन बैंक जिसने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया, 24.16 परसेंट की तेज़ी दिखाई। और उसके बाद में है कर्नाटका बैंक जिसने 17.69 परसेंट की हमें तेज़ी दिखाई है। और उसके बाद में आप देख सकते हो फिनो पेमेंट बैंक जिसने 16.68 परसेंट की तेज़ी बताई है। और उसके बाद में डीसीबी बैंक 14.98 परसेंट दौड़ा। और उसके बाद में आरबीएल बैंक जिसने 11.31 परसेंट की हमें तेज़ी दिखाई है। और फिर आईडीबीआई बैंक है जिसने 11.30 परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। और उसके बाद में जो इक्विटा स्मॉल फाइनेंस बैंक जिसने 11.17 परसेंट की दौड़ लगाई है। और उसके बाद में अगर आप देखें तो एचडीएफसी बैंक जहाँ पे 9.01 परसेंट दौड़ा और करूर वैश्य बैंक जिसमें 8.53 परसेंट की हमने तेजी देखी है। तो कुल मिला के आप देख सकते हो नंबर दो पे रहा है पूरे बाजार में। आप कामकाज के मामले में आप ये देख ही सकते हो कि काफ़ी अच्छा दौड़ा है yes bank. अब यहाँ पे देख सकते हो इसके जो टारगेट निकल के आ रहे हैं, क्या आने वाले समय ये 17 होगा या फिर 24 होगा, क्योंकि इसने 21 के लेवल को छू लिया है। एंजल वन की तरफ से कहा जा रहा है कि यहाँ पे आने वाले समय इसने जो ब्रेकआउट है 19.50 से लेकर 20 का ब्रेकआउट दे दिया है, तो स्टॉक फिर से बुलिश जोन में दिखाई दे रहा है। और फिलहाल जो इसका सपोर्ट है वो शिफ्ट हो गया, वो 18 से लेकर 18.50 के आसपास का सपोर्ट लेवल है। इसके ऊपर जब तक स्टॉक ट्रेड करेगा ये तेजी से ऊपर जाने की संभावना बनेगी, यानी आने वाले समय स्टॉक ऊपर जाने की संभावना बन रही है। स्वास्तिका इन्वेस्ट मार्ट के एनालिस्ट परवेश गौर का कहना है कि yes bank ने फ्रेश ब्रेकआउट दे दिया है और अब एक नई तेजी के लिए स्टॉक में शुरुआत हो चुकी है। जैसे कि इसने 21 के लेवल को छू लिया है तो अब आगे का जो इसका जो लेवल है वो 24 का हो सकता है नियर टर्म में। और अगर नीचे की तरफ देखें तो सपोर्ट है वो 17.50 का है, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और जब तक इसके ऊपर ट्रेड स्टॉक करेगा तो फिर से ऊपर जाने की ही संभावना बनी हुई है। तो आप समझ सकते हो कि फिलहाल इसमें खरीदारी की सलाह बन रही है। अब इस तेजी के पीछे सबसे बड़ी वजह बनी एडवेंट और कार्लाइल की तरफ से जो 9.99 परसेंट की स्टेक ली जा रही है yes bank में, उसको आरबीआई की तरफ से मंजूरी मिली है। आरबीआई ने इनको लेटर प्रोवाइड किया है, yes bank की तरफ से कहा गया कि उनको दो लेटर मिल चुके हैं, आरबीआई की तरफ से रजामंदी है और इसी के बाद में पॉजिटिव माहौल बनना शुरू हो चुका है। आने वाले समय में yes bank में eight thousand eight hundred ninety eight rupees की बड़ी रकम आने वाली है इन दो इन्वेस्टर की तरफ से, और वो यहाँ पे बोर्ड के सदस्य भी बनेंगे। और इसी वजह से आप देखें तो yes bank के प्रति जो विश्वास जगह है उसी वजह से यहाँ पे देखें तो एक पॉजिटिव माहौल बनना शुरू हो चुका है। अब जो स्टॉक मार्केट के जानकार है उनका कहना है कि जिस तरह से पॉजिटिव यहाँ पे माहौल बनने लगा है, जिस तरह से माहौल बन रहा है, उससे एक बात समझ में आ रही है कि अब यहाँ पे स्टॉक के अंदर तेजी की संभावना बन रही है, क्योंकि यहाँ पे एडवेंट और कैलर की तरफ से जो डील को मंजूरी मिली है आरबीआई की, उसके बाद में ये स्टॉक यहाँ पे आने वाले समय 28 के लेवल को छू सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आने वाले समय इसके जो टारगेट निकल के आया वो मीडियम टर्म टारगेट 28 के, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो 18 का ये आप मजबूत सपोर्ट है और इसके ऊपर जब तक स्टॉक ट्रेड करता रहेगा तो ये ऊपर की जाने की ही संभावना बनेगी।
दूसरी तरफ प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटीज के अविनाश गोरास्का का कहना है कि जैसे ही आरबीआई की तरफ से ये इनको लेटर मिला है एडवेंट और कार्लाइल की जो इन्वेस्टमेंट है उसको मंजूरी मिली है, उसके बाद में पॉजिटिव माहौल बनना शुरू हुआ, तो yes bank के स्टॉक में अब आगे तेजी की संभावना बनेगी, क्योंकि एक तरह से पूरा का पूरा सेंटीमेंट चेंज हो चुका है। चॉइस ब्रोकिंग के सुमित बगड़िया का कहना है कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसने 18 के जो ब्रेकआउट को तोड़ा है, अब आप ऊपर की तरफ मूव करते स्टॉक जाएगा तो 24 का स्तर देखने को मिलेगा। और अगर ये 24 को इसने क्रॉस कर लिया तो फिर आने वाले समय 28 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। Short term mid term target निकल के आ रहे हैं 24 और 28 के। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टॉक के ऊपर जो एक स्ट्रॉन्ग आपको स्टॉप लॉस लगाना वो है 17 का, यानी 17 के स्टॉप लॉस के साथ आपको इसमें बने रहना है, यानी आप इस लेवल पे खरीदारी कर सकते हैं। आने वाले समय आपको 24 और 28 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे इस लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी जा रही है और अगर आपको फिर से फ्रेश एंट्री करनी है तो वो आप निचले लेवल पे इंतजार करें और 18 के आसपास फिर से खरीदारी शुरू कर सकते हैं। तेजी की दूसरी वजह यह भी है कि यहाँ पे Yes Bank digital ventures private limited के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करना चाहते हैं, यानी एनसीएलटी के तहत उसके ऊपर कार्रवाई होगी और अपना जो पुराना रकम है यानी फोर हंड्रेड सिक्सटी करोड़ रुपीज़ की जो डिफॉल्ट रकम है उसको वसूल करने के लिए वो यहाँ पे एनसीएलटी में जा रहे हैं। इससे पहले जी लर्न के ऊपर भी इन्होंने यही प्रक्रिया शुरू की है। आप देख सकते हो कि ये जी लर्न की ही सब्सिडरी कंपनी है, सुभाष चंद्रा ग्रुप, जिनकी डिश टीवी भी कंपनी है और जिसके ऊपर ऑलरेडी देखें तो yes bank ने अपना कब्जा एक तरह से कर लिया है। वहाँ पे ट्वेंटी फोर परसेंट तक की स्टेक yes bank के पास है और इसी वजह से देखें तो जिस तरह से एग्रेसिव तरीके से यहाँ पे रिकवरी की जा रही है उसका भी पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिल रहा है। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो yes bank ने एक और बड़ा डिसीजन भी लिया। yes bank ने अपनी एफडी की ब्याज दरों में बदलाव किया है, काफ़ी अट्रैक्टिव एफडी कर लिया जिसकी वजह से आने वाले समय इनका बिजनेस बढ़ेगा। तो ये जो नई एफडी की दर है ये 9 दिसंबर से लागू हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब yes bank 7.50% का इंटरेस्ट रेट दे रही है, जो काफ़ी शानदार है। और जो फिक्स्ड ब्याज दर है उसके ऊपर एट परसेंट एफ डी के ऊपर ब्याज कर दिया है, जो वरिष्ठ नागरिकों को मिलेगा। तो इस तरह से अगर आप देखें तो ये जो इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा इसका भी बेनिफिट देखने को मिल रहा है, उसका भी बिजनेस के ऊपर काफ़ी इफेक्ट मिलेगा और दूसरी बैंकों के मुकाबले इसने काफ़ी अच्छा अचीव भी किया है। और दूसरी तरफ सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे आरबीआई ने इसको एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक के समकक्ष समझ के उनको डिजिटल करेंसी के लॉन्चिंग में को हिस्सेदार बनाया, ये बहुत बड़ी बात है। इस वजह से भी यहाँ पे लोगों के बीच में कॉन्फिडेंस जागा yes bank को लेकर। तो इन सारी बातों को समझ के अब हम ये कह सकते हैं कि yes bank के जितने भी खराब दिन थे वो सब खत्म होने वाले हैं और आने वाले समय अच्छे दिन की शुरुआत हो सकती है। yes bank में जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा उसको अच्छा रिटर्न मिल सकता है। वैसे तो अब लोगों की रुझान बदलने लगे, लोगों के आप देख स्टेटमेंट भी बदलने लगे, yes bank के प्रति पॉजिटिव होने लगे, लेकिन ये बात तो मैंने आपको लगातार बोली थी जब yes bank में बिल्कुल एक तरह से देखें तो साइलेंट मोड पे yes bank का स्टॉक था, ट्वेल्व रुपीज़ थर्टीन रुपीज़ के आसपास था, कोई भी इसमें निवेश की सलाह नहीं रहता, तब भी मैंने आपको कहा था कि आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और आपको पता होगा आज आखिरकार में वो बात सच साबित हुई। और आने वाले समय डेफिनेटली yes bank में आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके ये निवेश का सही मौका है, आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है उनको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। काफ़ी अच्छी तेजी बन चुकी है। अगर आपने थर्टीन फोर्टीन के आसपास इसमें इन्वेस्टमेंट किया तो आपको ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास निवेश अपना बेच के प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.